प्रदेश में सूथ खोरी से प्रताडित लोगों की लगातार मौतों के बाद मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहां ने सूथ खोरों के खिलाफ अभियान चलाया है अभियान के तहत बिना लाइसेंस के सूथ खोरी करने वालों को जिन्हित कर कारवाई की जा रही है दाजा मामला पुलिस ने रसूखदार को गिरफतार कर लिया है दरसल आरूपी ने महिला को पांच साल पहले यहां एक लाक रुपए दिये थे लेकिन ब्याज इतना लगाया कि अब रकम जो है वो पांच लाक रुपए हो गई वहीं दूसरी तरफ महिला ने थाने में शिकायत देश कराई जिसके बाद यहां पुलिस ने रसूखदार से लाइसेंस मांगा और लाइसेंस ना मिलने पार उसके खिलाफ कई धाराओं में कारवाई की